दोस्तों मैं हूँ डॉक्टर मुशर्णा फुसेन और आज मैं आपके साथ शेर करने वाला हूँ कुछ ऐसी जानकारी जो आपको जानना बहुत जुरूरी है हम बात करेंगे क्रॉनिक सानुसाइटिस के बारे में Khronik सानुसाइटिस एक ऐसी विमारी है जो बहुत सारे लोग को तंग करती है सुबह उटके आपको सरदर सुरू तो दो तरह की sinusitis generally होते हैं एक होता है acute sinusitis, एक होता है chronic sinusitis, acute sinusitis का मतलब होता है कि आपको जब पहले बार दूसरी बार एक acute episode होता है, आपको जब दर्द होता है तो वो acute condition होती है, वो किसी infection के कारण आपको acute sinusitis हो सकता है या कोई inflammation हो गया हो sinuses के अंदर उसके कारण हो सकता है लेकिन जब बार-बार आपको recurrent यह episode होने लगते है sinusitis के तो इस condition को कहा जाता है chronic sinusitis तो होता क्या है कि आपके face में जो है दो यह maxillary sinus होते हैं यहाँ इस जगापे दो आपके frontal sinus होते हैं यहाँ पे और दो पीछे की तरफ होते है तो सबसे ज़्यादर जो affected sinus होता है वो maxillary sinus और frontal sinus होते है होते क्या है कि जब बहुत बार-बार-बार infection होता है या किसी कारण से आपको जल्द जल्दी नजला जुकाम होता है तो जो sinus के लिए हैं उनमें inflammation आना शुरू हो जाता है जब वो inflammation आना शुरू होता है तो आपको दर्द होता है भारीपन लगता है और जो एक केनाल होती है जो fluid sinus से निकाल के आपके नाक की तरफ लेके आती है वो narrow होने लगती है जब ये केनाल narrow होने लगती है रास्ता नहीं मिलता इस fluid को बार निकलने के लिए पी जो fluid है वो आपके sinus में खटा होने लगता है जिसकी वज़े से pressure headache या pressure sinusitis का headache होने लगता है और यहीं से आपके लक्षणों की शिरुवात हो जाती है तो अभी तो हमने बात कर ली कि मोटा मोटा इसके कारण क्या होते है अब बात कर लेते हैं कि इसको रोका कैच से जा सकता है क्या इसको prevent कर सकता है या इसको ठीक किया जा सकता है तो मैं आपको ऐसी बूटी या दवाई बताने वाला हूँ जो एक तरह से sinus के लिए drug of choice है खास तो उसे आयोवेदा और युनानी medicine therapy के अंदर तो एक तो आप prevent ऐसे कर सकते हैं कि आप बीच बीच में steam inhalation ज़रूर करें तो steam inhalation करने से क्या होता है कि वो blockage खुलता है जो विसको सीटी इफलूट किया वो थोड़ी कम हो जाती है उसको निकलने में आसानी हो जाती है उसके साथ साथ आप थोड़ा सा अपने आपको बचाव रखें एकदम से ठंडा गरम ना करें मौसम के लिए आसका ख्याल लखें लेकिन अगर आपको sinusitis हो ही गया है और आप एक हद्टा किससे परेशान हो चुके हैं तो फिर आप इस medicine को use कर सकते हैं आपको कहीं पर इसको तलाश करने की जुरूत नहीं है कि नहीं आपको पोजा तलाश करना पड़ेगा मार्केट में इसके compounds बने-बने आते हैं हाँ अगर आपको pure form में ये मिल जाती है कहीं से आप इसकी पैचान कर सकते हैं आप जंगल से तोड़के ला सकते हैं या किसी के herbal garden से ला सकते हैं तो उसका तो कुई जवाब ही नहीं है बट फिर भी ये pure form में मिल जाती है और इसके कई सारे products आते हैं जो एक product है युनानी therapy में इस दवाई की जिसके अंदर अच्छे-कासी मात्रा होती है जाता रहेगा 90% cases में हाँ 10% cases ऐसे हो सकते हैं जिनमें बहुत ज़्यादा effect नहीं आए क्योंकि वो उतने ज़्यादा खराब हो चुके होते हैं कि अब उसमें surgical intervention की जूरत पड़ती है surgical intervention होता है FES के नाम से जिसको जाना जाता है F-E-S-S-S- functional endoscopic sinus surgery तो इसमें आपका जो ये narrow passage है उसको थोड़ा सा खोल दिया जाता है और fruit को निकाल ले जाता है जिससे आपका जो pressure headache को काम हो जाए और फिर बाद में आपको इस तरह की दिक्तत ना हो तो आप इस दवाई को इस्तमाल करें अगर आपको फिर भी कुछ doubt है तो आप मुझे लिख सकता है comment के में करके पूछ सकता है definitely मैं आपके सवालों के जवाब दूँगा और अगर इस वीडियो से इस जानकारी से आपको वाकई कुछ सीख मिली हो तो इसको like जरूर कर लेना दोस्तों को साथ शेयर कर लेना और अगर चैनल पर पहली बार आए है तो subscribe जरूर कर ले bell icon का बटन भी दबा ले so that इस तरह के health informative videos आपको समय पे मिलते रहे thank you, अन्यवाद